hello students welcome on my channel new rms classes कल के lecture में हमने के थे relations के कुछ basic concept clear के थे आज में सब्सक्राइब करते है 2.2 लेखिए question number first let a is equal to this set दे रखा है 1 2 3 4 अप्र सब्सक्राइब 14 a में जो element है 1 3 4 14 अपके बास last है ठीक है define a relation r from a to a एक relation आपने define किया है a to a y r is equal to xy जहां पर relation क्या given a xy type element होंगे condition लगा दियां पर 3x-y equal to 0 और xy किसके element होने चीए a के और आपको बताना है its domain core domain and range टीके तो सबसे पहले आप relation find out कीजिए देखें रिलेशन गिवन आपके बस xy type की element होंगे 3x-y equal to 0 और चीए ठीक है तो a set आपके बास गिवन है 1 से शुरू element 1 2 3 4 अप्टू सौन 14 तक element गिवन है हमें डिलेशन निकालना है that means x की वेल्यू वन से स्टार्ट करते हैं एक्स की वेल्यू अगर हम वन लेते हैं इस बिलोंस टूए 3x 3 into 1 x के जिगर पर वन बूट करेंगे condition यहां लिख लेते हैं 3x-y equal to 0 यह आपके पास गिवन है a to a तो जो नंबर हम सॉल्व करके यह की जो निकालेंगे वह भी हमारे बास a set का ही element हो चाहिए तो यह भी आपके पास एमें बिलोंग रहे हैं इसका मतलब आ गया कि हमारे बास x equal to 1 relate करेगा 3 से समझ गए 3 अमने कैसे निकाला है इस relation का यूज करके इसने condition दे रखें रिलेशन में कि 3x minus y equal to 0 ना चाहिए यहां से आप इसको एसे भी लिख सकते हो y equal to 3x तो x की value रखते जाब y की निकालते जाब x की value हम 2 लेते हैं 2 belongs to a then y की value क्या जाहेगी 3 into 2 6 6 also belongs to a implies that 2 relative हुज जाएगा आपके बास 6 next is x की value अगर हम 3 लेते हैं 3a का element लिया हमने y is equal to 3 into 3 this is 9 9 also belongs to a क्योंकि a में 14 तक element है इसका मनलब हुआ हमारी पास 3 जो वो relate करेगा 9 से x 4 then y is equal to 4 value रखेंगे हम relation में 3 into 4 12 12 also belongs to a 14 से पहले 12 आजाएगा आपके बस चार रिलेट करेगा आपके बस y की value हमारी पास आई है 12 12 से ठीक है अगर x के value हम 5 लेते हैं then y की value क्या आएगी 5 महारा खेंगे तो 3 into 5 this is equal to 15 तो क्या 15 एका नमबर है नहीं है नहीं है this is doesn't belongs to a okay then यह आपके बास यह का element नहीं है इसका मतलग 5 रिलेट नहीं करेगा 15 से देन इस से तेम तेम आपके वास अगर हम 6 लेते है वह भी नमर आपके बास ऐसे बाहर जाएगा यानि 14 से बढ़े आएंगे तो इससे आगे कोई relation नहीं बढ़ेगा relation में कितने element आए 1 2 3 4 तो relation हमारे पास आजाएगा r is equal to 13 के साथ रिलेट कर रहा है तो ordered pair में लेते हैं है ओके 26 के साथ रिलेट कर रहे है तो सिक्स यहां से 39 है एंड फूर यह हमारा बन गया relation जो हमेरे कोशन में गिवने कंडिशन के कॉलिंग ठीक है फिर कहता है कि इसके डॉमें को डॉमें और रेंज बताइए डॉमें आपके बास क्या होता है कि डॉमें कौन सा सेट बनता है जो फर्स्ट नंबर पर आपके बास आता है इस डॉमें आजाएगा 1 2 3 4 डॉमें आजाएगा अब देखिए जिए भी आप डॉमें निकालते हो हमें रिलेशन से चेक आउट करना है ऐसा नहीं है कि हम सेट के पूरे नंबर उठा लेंगे व हमारे रेंज होते हैं यहीं कि जिसे हमारा डॉमें एसोसियेट होता है इस इस 3 6 9 & 12 को डॉमें हमने क्या बता है था को डॉमें हमेरे पास पूरा सेट ए होता है रिलेशन हमारा एटू है तो यह जो सट आपके बास बनेगा यह को डॉमें होता है ठीक है यह सट डॉमें हम वह element उठाएंगे जो हमारे रिलेट कर रहे है ठीक है तो आपके पास कोड़ों में क्या आ जाएगा 1 2 3 4 अप्टो सौन 14 3 4 5 अप्टो सौन 14 तक आ जाएगा तो यह आपके पास question first second देखिए define a relation r on natural number r आपके पास given x y y is equal to x plus 5 x is a natural number less than 4 देखिए आपके condition क्या लगा दिसने कि x हमारा natural number जो कि 4 से less है चलिए condition given है y is equal to x plus 5 कहता है कि x natural number less than 4 है तो यहां पर जब आप x y की value निकालोगे तो x की value लेके चलोगे 4 से less और x किसे बिलॉंग कर रहे है natural number से that means x कौन कौन सी value आ जाएंगे 123 क्योंकि x natural number है तो 1 से चुन होगा और 4 से strictly less बोला है तो x की value last होगी 3 तो x की value हो जाएगी 123 यह पूट करके हम y की value निकाल सकते हैं और हम देख सबते हैं कि relation में कौन कौन से number आएंगे ठीक है चलिए xy हमारे natural number से बिलॉंग करना चाहिए x अगर हम 1 लेते हैं तो y की value क्या आती है 1 प्लस 5 6 x अगर 2 लेते हैं तो y 2 प्लस 5 is a 7 and x equal to 3 तो y is equal to 3 प्लस 5 8 ठीक है यहां से निकालते है relation relation क्या बनेगा 1 किसकी साथ relate कर रहा है x की value हमारे पास 1 आई है y की 6 आई है इसका मतलब हुआ कि 1 रिलेट कर रहा है 6 के साथ यहां से 2 रिलेट कर रहा है 7 से and 3 रिलेट कर रहा है 8 के साथ ठीक है the 1 6 2 7 & 3 8 यह हमारे पास relation आ गया relation को roster form में लिखिये ठीक है roster form में हमने लिख दिया यह हमारी roster form होती है ओके दैन कहता है कि write down its domain and co domain domain निका लिए इसके domain क्या होती है जो हमारे बास relation में first place पर जो number आते है यह होगी domain co domain co domain co domain में क्या आएगा relation हमारा बोलागा natural to natural the relation number है वो from natural to natural यानि कि यह आपके पास co domain है तो co domain set आजाएगा one two three four up to son infinity चलता रहेगा यानि क्या आप लिख सकते हो natural number ठीक है codom and all natural numbers is a codom and अगर यहां पर range पूछली जाती तो क्या कैसे आंसर होता आपके बाग रेंज इस इक्वाल टू six seven and eight जो relation में second place पर आते हैं हमारे पास range होती है six seven eight टीक है एरो डाइग्राम से देखे दो set eight natural number to natural number relation ले रखें तो one two three four five six seven eight up to some same to some one two three four five six seven eight nine ten up to some क्योंकि इसमें भी हमारे पास natural number infinity इसे भी आपके बास infinite चलते रहेंगे तो हमें given क्या है कि one six के साथ relate कर रहे हैं तो one को six relate कर वाते हैं ठीक है two seven seven relate कर रहे हैं and three eight से relate कर रहे हैं तो यह आपके पास आजाएगा रिलेशन ठीक है एरो डियाग्राम से हम इस तरह से शूर्ड लैट a equal to one two three five b set दे रहा है four six nine define relation are from a to b relation आपके पास given the difference between x and y is odd relation में क्या condition लगाई गी है कि अगर हम x और y को difference करते हैं माइनस करते हैं तो वहां से उसका अनसर ओड आना चाहिए जहां पर x belong करेगा set a से और y belong करेगा set b से ठीक है जैसे फोर बिलोंग कर रहा है set b में one belong कर रहा है set a अगर मैं four minus one करते हूं तो क्या आता है three that means कैसा नमबर है यह odd number okay relation कैसे है first place पर a set का अलिमेंट है और second place पर b set का अलिमेंट है तो हम अगर four में से one minus करते हैं तो हमारे पास three answer आता है that means one relate करेगा four say okay अगर four में से मैं two minus करते हूं four minus two करते हैं तो यह आपके बास आया two this is not odd number फिर four में से हम three minus करते है four minus three is a one one odd number that means जो आपके बास किस का नमबर लिया है three number लिया है एका तो three relate करेगा four say okay then six में से आप माइनस करेंगे one six में से one minus करेंगे five रहेगा six में से two minus करोगे two four जो कि even number six में से three minus करेंगे यह डिलेशन में आ जाएगा six इस तरह से हमारे एक number को minus करके देखती जाएगे six में से one minus कि हमने five five यानि कि हमारे पास number आ रहा है it means अब यह पहले देखना पड़ेगा कि रिलेशन कैसे बना रहे हो फॉस्ट प्लेस पर हमारे पास यहां से लिखोगे one relate कर रहा है six से ना कि six relate कर रहा है one से ठीक है यह जान करने six में से अगर two minus करते हो even number आएगा six में से three minus करते है three यानि कि three relate करेगा six के साथ then six में से five minus करेंगे which is a one odd number आया that means five relate by six nine में से one minus क्या eight आएगा eight is a even nine में से two minus करेंगे तो आप octopus क्या आया है seven then यहां से आजाएगा two relate nine nine में से three minus करेंगे six nine में से five minus करेंगे four which is even numbers then अपके वास relation क्या बन जाएगा r is a relation जो जो relate हो रहे उसको हम लिख देंगे सबसे पहले हमारे पास क्या आया है कि one four से relate कर रहे one four say then three four say next is one six three six five six and two nine ठीक है और कोई number four में से हमने three minus क्या three four ले लिया ठीक है six one three and five ठीक है यह आपके बास relation बढ़ गया इन रोस्टर फार्म अब क्या कहता है यह रोस्टर फार्म में लिख दिया इसको डॉमेन को डॉमेन अगर बताने हो इसकी कैसे बताऊगे one three one three five two देखें जो फॉस्ट प्लेस में नंबर आ रहे हैं one three one फिर से आ रहा है then three five and two five two इसमें से जब हम डॉमेन लिखते हैं तो जो दो बार नंबर आ रहा है आपके बास रिपीट होड़ा उसको में one time count करके चलेंगे one three two five यह बन जाएगा आपके बास डॉमेन और रेंज की बाद आती है four six nine तो four six nine इसकी रेंज हो जाएगी जो आपके बास relation में एस्सेट होते है four six nine it's aczyć इस ध्योंफिन है राइट रहन देखे राई थर्लीशन इंजे रिल्टर फोन रोस्टर फोम दॉनहों फोरम मैं लिखना सिक्टा इसक्रस क्टि और रख तो आपके बास ड्येवरTM से इस ए अरोश्टर फोर्म और परेंसको convert करने है कि कैसे करना है कि एरो डाइग्राम से ही शो हो रहा है कि कौन सा element किसे relate कर रहे है यहां से अगर हम देखे तो 5 relate कर रहे 3 के साथ ठीक है and 6 relate कर रहे 4 and 7 relate कर रहे 5 से तो अगर हम इसकी रोस्टर फॉर्म निकाले जो रोस्टर फॉर्म है सेकेंड वाली क्या बनती है 5364 कि 7 5 ठीक है पीटू क्यों निकालना है रिलेशन हां जी बिट्मिन सेट पी एंड क्यों फाइंड आउट करना कि देखें यह आपके वास होगा रोस्टर फॉर्म में इसको चेंज करें सैट विल्डर फॉर्म इन सैट विल्डर फॉर्म फॉर्स्ट कैसे लिखेंगे मारे बास एक्स वाई टाइप के अब इन में रिलेशन देखें सब में क्या कॉमन रिलेशन है थ्री में हम फाइफ में से हम त्री टू माइनस करेंगे त्री आएगा सेक्स में से टू माइनस करेंगे फॉर्म तो ऐसा मेरे पास रिलेशन आ रहा है एक्स वाई एक्स रिपरजेंट करेगा फॉस्ट एलिमें को इसके element को एक्स रिपरेजेंट कर रहा है इसके element को य अध्यागं कर रहा है तो यह हमारे पास कब आ रहा है कि कब आ रही है अगर मैं य की बेन निकालते हूं तो एक्स में से मुझे two minus करना पढ़ेगा तब मेरे पास y आएगा तो कि अगर वाइफ में से two minus करूंगी तो 3 आएगा six में से two minus करूंगी तो four आएगा and seven में से two minus करूंगी to five आएगा तो relation क्या बनेगा हांब है यज इसेपल तू x minus two y कि value तब आ रहे है जब X में से 2 माइनस कर रहे हैं, 3 कब आया है, जब 5 में से मैंने 2 माइनस करे, ठीक है, then X, ये भी बताना आपको, X बिलॉंग करेगा सेट P में, and Y बिलॉंग करेगा सेट क्यों में, ये बन गया, आपके पास, सेट बिलॉंगर, फिर आपको बताना है, डॉमेन, डॉमेन क्या बनेगी, डॉमेन इस फाइव, सिक्स, सेवन, फाइव, सिक्स, सेवन, इस डॉमेन, and अगर हम रेंज निकालते हैं, 3, 4, 5, and 3, 4, 5, और अगर, को डॉमेन, पूछा जाए, को डॉमेन, को डॉमेन क्या ही वाहा, हमारा जो रीलेशन, है पी टू क्यों जा रहा है, तो क्यों हमारा को डॉमेन होता है, है 345 345 क्योंकि आपके वास इतननी नंबर है त में गए है को ओमें GUY को में धर से यहां सो Арम अ समसे घो होता है खोडों, है ऑगे खोडों मेन के जो नंबर होते हैं जो फिवलेत्ट डिलेशनमें infamous हञते हैं उनको चलवेंश है है कि दो रेंज आपके बास अधूसी यह न होते हैं यह मारा को डो मेन होता है तो अलिमेंट इसके होते हैं बद जो कि रिलेशन में आते हैं वही वही उढते हैं को प्रीकों फिफ्ट प्रिस सैट ईह रखा पास रिलेशन ऑद ओन ए डिफाइन कर रखा इस तरह ऐसे कि A B इसके अंदर अलिमेंट होगे भी टाइप के A B बिलॉंग्स टुए A B इस एक्जेक्टली डिविजल वाइए यह रिलेशन द्यान से देगना है वह एक्टली लिया है यह है एलिमेंट कर दिवाइड लिमेंट खुरासथ प्लेस और से यह विलीजा protegg действ आ आपको बताना कि रिलेशन डोस्तर फ में डॉमेंट बतानी है जले से न हमारा A to A है ऐसे नमबर निकालिए A set आपके पास क्या given है 1 2 3 4 & 6 यह given है ठीक है तो ऐसे नमबर देखिए जो इनको divide कर रहे हो हमने कहा कि A divides B यानि कि 1 divides क्यूंकि A to A ही हमारा relation है 1 2 3 4 6 इससे हमें इसी set तक जाना है तो relation निकालेंगे तो 1 1 को divide करेगा 1 divides 1 इसका मतलब 1 relate हो जाएगा 1 के साथ तो ऐसे relation बनाना है जो आपके बास यह नमबर इसको पूरा-पूरा divide करता हो 1 2 को भी divide करेगा 1 3 को भी divide करेगा 1 4 को भी divide करेगा and 6 को भी next 2 2 1 को डिवाइड नहीं करेगा प्रॉपर ली 2 3 को 2 2 को डिवाइड करेगा 2 3 को डिवाइड नहीं करेगा 2 4 को डिवाइड करेगा फोर तू के साथ फोर जो हो एक्जेक्ट्ली डिविजल वाइड टू होगा ठीक है फिर देखते हैं 2 6 को भी divide करेगा यहां नेक्स्ट वातने 3 3 1 को डिवाइड नहीं करेगा 2 को डिवाइड करेगा दैं 3 3 त्री next 344 डिवाइड नहीं करेगा बट्री 6 को डिवाइड करे गा नेक्स्ट वर लगजाति 54 123 किसी गोड़ नहीं करेगा domain domain में कौन कौन से नंबर आते हैं domain 1 1 1 1 सारे समय सेम आ रहा है next is 2 and 3 4 6 1 2 3 4 6 यह आपके पास domain हो गई third is range निकाली है इसकी range 1 2 3 4 6 2 फिर से repeat हो गया 4 repeat हो गया 6 हमारे पास पहले आ चुका दोबारा नहीं लिखेंगे 3 6 4 6 दोबारा से वही repeat हो रहे है तो आपके पास क्या जाएगा 1 2 3 4 6 यह आपके पास range आ जाएगी तो जो जो आपके पास divide हो जाएंगे पूरे की पूरे domain set A यही दे रखा है domain भी set A and range भी set A और अगर core domain पूछ लेता core domain यह आपके पास already set A है क्योंकि A to A relations find domain and range of the relation are defined by this यह आपके पास relation given X की value 0 1 2 3 4 5 इसमेंसे आपको लेके चलना है और आपको relation find out करना है simple सा question है X की value आपको 0 अगर हम 0 लेके चलते हैं तो आपके फर्स्ट क्या बनेगा एक्स के प्लेस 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 फाइट नेक्स एक्स की फाइड फाइड फाइफ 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 फाइट 10 ठीक है अब यहां से देखें आपके बाद जो रिलेशन बन रहा है domain and range find out करनी है यह हमारा रिलेशन आगे domain and range find out के जी domain क्या जाएगा first place पे जो नंबर आई है 0 1 2 3 4 & 5 यह आपके बास domain and range range is 5 जो second place पे आती है 6 7 8 9 & 10 तो आपको domain और range निकालने थी यह आपके बास relation given था तो अबने पहले relation बनाया then domain and range बते सेवन्थ कोश्चिन write down the relation r is equal to x xq यह relation दे रखा है कि आपको इस तरह से निकालना है कि x अगर हम यह number x लेते तो second इसका cube आजाएगा ठीक है x is a prime number less than 10 यानि कि x जो आपके बास prime number होगा but 10 से छोटा होगा अब जो वो प्राइम नमबर निकाल लीजी जो 10 से छोटे होते हैं prime number x की value क्या क्या हैगी पहला prime number two three next is five seven बस eight nine ten से छोटे यह होते है then x की value रखते जाओ relation निकालते जाओ अगर मैं x की value two लेते हूँ तो two की cube second number आजाएगा हमारा eight ठीक है x की value अगर हम three लेते है then three की cube twenty seven ठीक है five लेके चलेंगे तो five key cube is 125 और अगर हम x की value seven लेते तो seven का cube करेंगे यहाँ पर forty nine into seven three four three ठीक है यह बन जाएगा आपके पास relation इसको हमने रॉस्टर फॉर्म में लिखना था यह आपके पास आजाएगा रॉस्टर फॉर्म है ठीक है तो जो भी condition इसको फिल्फिल करवाना होता है एक्स प्राइम नंबर है लेस दन 10 है तो हमने एक्सकी वैलियूज निकाल लिए इसमें पुट करते जाएंगे एक्स में जो रिलेशन में नंबर आपके वास वह इस टाइक की रिलेशन नंबर गियो है इसका क्यूब होना चाहिए तो यह हमारे पस रिलेशन आ जाएगा नेगी कोशन एट लैट एक रिलेशन बना सकते हैं तो फॉर्मूला हमारे पास क्या था सबसे पहले हमें पता नोची कि आपके यानि कि कार्टीजन प्रोड़क्ट में एक तो इसका इसका सिंपल फॉर्मूला होता है अफ्र उसमें कितने नंबर आएंगे तो यह आजाएगा आपके पास 3 into 2 is a 6 a cross b क्यों निकालते हैं क्योंकि हमारे तो relation होता है वो subset होता है a cross b का और हमें बताना है कि कितने number बनेंगे a से कितने relation बनेंगे a to b तो हम क्या करेंगे relation को a cross b के equal put कर देंगे then total number of relation जब निकालते हैं वो होता आपके पास total number of relation from a to b 2 raise to power जो आपने n of a cross b निकाला है ठीक है n of a cross b कितना है 6 total number of relation यह बनेंगे इन केस अगर आपको यह formula याद नहीं रहता है कि a cross b में कितने element होते हैं तो आप a cross b find out भी कर सकते हैं a cross b कैसे निकालते हैं ordered pair लेते हैं x और b के element a और b के element का x 1 के साथ पेर बनाएगा फिर x 2 के साथ बनाएगा then y1 y2 last is z1 z2 ठीक है यह बन जाएगा a cross b अभी समें काउंट कर सकते हैं 1 2 3 4 5 6 इसमें 6 नमबर आएगे तो वही हमारा formula बन जाएगा 2 raise to power 6 इतने इसमें total number of relation बनेंगे लास्ट कोशन इस आर इस रिलेशन फ्रों जैड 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 आफ इंटीजर डिफाइन बाइड रिलेशन दे रखा है कि यह भी हमारे पास इंटीजर से बिलाओं कर रहे हैं और अगर हम दोनों के सब्ट्रेक्शन करते हैं करते हैं वह भी आपके पास इंटीजर ही आना चाहिए ठीक है तो ऐसा आपके बास एलिमेंट है कि इंटीजर आपको लेके चलना है और उनकी सब्ट्रेक्शन भी इंटीजर आने चाहिए यह कंडिशन आपके बास बिलाओं कहता है कि डॉमेंट और रेंज बताइए रिलेशन की चले देखिया हमारे बास नंबर है एब टाइप के हमने कहा कि एबी हमारा इंटीजर से बिलॉंग करता है ठीक है कोई भी दो इंटीजर उठा लेजिए अगर उनकी सब्ट्रेक्शन करते हैं वाने बिलिया ए-को-2 और बास आइपके नहीं करना है ऐ-ë मांस बिलीज तो अगरण सब्ट्रेक्शन करेंगे वह भी आपके बास क्या जाएगा बीजाहएगा ठाइप है तो रिलेशन हमारे पास क्या गहता है कि एभी इंटीजर होना चाहिए उसमें आपको डॉमेन और रेज बताइए तो क्या आजाएगा आपके बास डॉमेन लेके चलेंगे हम है डॉमेन यानि कि आपके वास एक प्लेश पर आप कौन-कौन से नंबर ले शकते हो ओल इंटीजर एक जगाए पर हमें इंटीजर लेंगे तो रिलेशन में करेंगे तो रिते वो सारे इंटीजर आजए क्योंकि किसी बिदीजर की सब्ट्रेक्शन करते हैं आपस में तो इं integer set of integers ठीक है और अगर हम रेंज निकालते है रेंज मतला हमारे बास बीक किसे भी लॉंग करेगा बीज और इंटीजर तो रेंज भी क्या जाएगी इंटीजर इस इस अल्सों सेट फिंटीजर यह आपकी बास exercise 2.2 exercise ठीक है इसको ट्राइक एजिये और नेक्स लेक्चर में हम करेंगे नेक्स लेक्सराइज